जान करिए एक नमा कॉंसेप्ट अकाउंटेंस इदा जिवी शोर है अकाउंटिंग इक्वेशन्स ख्राप्टिंग क्राप्टिए एक्वेशन वीडियो तो डिखांगे अच्छा निए एक्वेशन थे इंपक्त के में पहनद है वो दि अनिशल जानकरियस्या थी वीडियो दिख्राप्त करांगे वेरी इंपोर्टेंट कॉंसेट तोड़ें वी आ डिएक्षा आओ देख्ञे सब तो पहलना, Accounting Equation जि में थी लिख्या विया है थी आनल देखो The accounting equation is considered to be the foundation of double entry accounting system It is a tool with which we can assert that debit and credit are equal after each transaction and even the end of group of transactions of a day, month, year It shows that assets are always equal to equity Equity means capital plus liabilities अव असान शब्दाज सम्झाज़ी कोशिश करते Accounting Equation नू double entry system दाए का foundation नी मनेगर ए अजिहाद tool है हथ्यार है साड़े हाथ देविच Commerce से स्टूटेंट से विच जदोसी अकाउंटेंट से दिल कर दें एक ट्राजेक्शन दो बाद, एक दिन दी ट्राजेक्शन दो बाद, एक मिने दी ट्राजेक्शन दो बाद, एक साल दी ट्राजेक्शन दो बाद त्यांना है, हर ट्राजेक्शन दो बाद चाहे ओएक दिन वाद दियां ट्राजेक्शन दिगल करी एक में ने जब पूरे साथ दियां Accounting equation एच जिस निश्चित कर दिया है कि जिनना debit है उनना ही credit हो जुके यह हमेशे शो कर दिया है accounting equations ने जड़ियां कि assets ने जड़ियां business नियां ओहो equity दे ब्राबर हो दिया equity दे regarding मैं तो नों concept details चगे भी clear कर रहें इथे समझन दे कोश करें equity means capital plus liabilities या इन्हों सी total liabilities दा नाम भी दे सकते capital plus liabilities समझन दे लिए total liabilities कह सकते हैं इस total liabilities कीने जाए equity की है आओ इन्हों भी अपना जानने पर dear students जड़ी मैं गलत होनुकर यह त्यान रख्यों कि accounting equations समी करना ने समी करना तुसी 10th level तक कि ने एक balancing figure जिनना लेक्षते होना राइचते हैं इसे विच भी एसे तरह हर ट्राइक्शन तो बाद है जिस निश्चित हो जन दिया है कि जिनना amount debit होया है उन्हां ही credit होया है या नहीं चाहे इक मिन्ने दी ट्राइक्शन तो बाद इगल करिया या हर रोजी या पुरह साथ क्लियर ना अब फोर क्लियर करते है ओलजना नीडियर स्टुडेंट फोड़ा पेशेंट्स रखो क्योंकि नमे ट्रॉपिक में प्रावलेंस कर सकते हैं की पॉइंट से को कारण की आए था सब्सक्राइब क्रावलेंस कर अदै कैशेंगर क्यों जानने हैं के विच्छ सब्सक्राइब हमें या था पर देबिद्ट की होंगे ब्राबर होंगे यह आसा कंटिंग एख। जड़ी basic accounting question है इन्हों त्यान रखो दिया students this one जड़ी मैं circle कर रहे है red circle दे बीच equities are equal to assets that is important point equities की होने आदे आओ इन्हों जाने है equities means all the claims against the assets of any business or we can say the source of all assets ये बहुत important है the source of all assets business दिया संबत्य आने simple सब्दार समझने है पहला फिर अपाई दिस specification कर दे है जो इते लिखे बिजनस संबत्य है machine क्रिट दिया है building क्रिट दिया है bank दे विच पैसे जमाने क्रिटों तो आए होने कितों आए ने हो उस साथा साथा claim जड़ा बंदा है जो एसे बिजनस क्रिट हुई हैं उन्हें ही liabilities क्रिट हुई है जिनों मैं total liabilities आ नाम दे रहा सी ओह total liabilities ही equities ने एदा मतलब साफ है business दियां सारे assets दे sources equities तो बन देने equities क्यों देने equities की होंदी है एदे वारे अपना डिटेल चुनी गल कर दो पाई गल त्यान ने समझो कि जे बिजनस कोई संपत्ती बनी है मशीनरी है क्या आशे है बैंक क्यों किरतों था आया है यह ता त्यान हो के न मंच एक कुश्चन पहला पैदा करो कि जे आशर्स ने आशर्स सा सोर्स की है कितों है इने पैसे एक त्यान रुखो कोई किसे ना किसे इकुटी दो क्रियेट हो इने आओ पाउधे बारे भी जानकारी राप्त कर देखिए सब तो पहला इकुटी दो तरह दियाने एक जड़ा व्यू है कुछ जड़े स्कॉलर्स ने इक त्यान बांते ने कि इकुटी दा मतलों सिर्फ कैपिटल हों दिया ड़ी ओनर्स ने जड़ा या ने इकुटी नो कुछ स्कॉलर्स इस टांग नाल भी डिफाइन कर देने जिस नाल इस कॉंसेप्ट नो समझना हो रासान हो जेगा दो टाइप ने ये ला इन्टार्नल इकुटी से बीच असी उस उनर दी उस बिजनस दे अउनर दी डी कैपिटल नो बांग उनर्स इस ने इन्टार्नल क्योंकि इंटार्नल क्यों क्योंकि आंतरिक अंदरों नी कि और बिजनस अउनर है, बिजनस अपना हिस्स है हो हुन, समझ लागे न, एक्सरनल क्यों दिया ने फिर, अदर लाइविल्टीज, कैपिटल तो इलावा, जिनी भी एक्टीज ने, और सारी याँ एक्सरनल ने, जि में क्रेडिटर्ज ने, एक्सरनल मैंने बाहर ले, बिल्ज पेवल्ज ने, लोन दिते वे ने, इस कुछ से भी तरह दिया जिदिया लाइविल्टीज, ओनर्ज कैपिटल तो इलावा ने, वो सारी एक्सरनल एक्सरनल इकुटीज कहां दिया ने, उन्हां वसी अदर लाइ जिन्हां उसी टोटल लाइविल्टीज भी कह सकते हैं एक्सरनल लेक्सरनल दिया नाम दे रहें, एक्सरनल इकुटीज नाम दे रहें, खलीर होगे न, एक्सरणल मैंने बाहर लाई तो इस तो पहला दसे है कि आशर्स किजे वरापन हों दियाने इकुटी जे इस इक्वेशन नो और बैलन्स कर दो अग्यवादी है कि वान गया प्लस लावब अवद नमेरिकल परपल्स नहुं होद अक्सपैंड करिये जिवेे मैं तब अंद रसे हैं इकुटी इक्वेस इकल तो आशर्स उप जिन्हों आदर लावदे लिए कोई इसे ओनेज एकुटी की हम दिया है capital outsider equities की ने other liabilities जिमें creditors bills paywall loan यह सारी हो other liabilities ने this means capital plus liabilities equal to the assets that is the basic accounting equation इस equation नो पकड़ के रखो capital plus liabilities is equal to assets इस equation नो जेकर सानू आंदा है तुसी 10th level ते बड़ा clearly रिजवरी कली कर चुक्यों असी इदे वीचों से आनना सोचो जे सानू capital liabilities पताने then we calculate assets जेकर असी capital calculate गरना जाने है सानू assets से liabilities पताने ता equation की बंजे हुई capital is equal to assets minus liabilities जे सानू assets से capital पताने liabilities गरना जानने है ता this one liabilities is equal to assets minus capital समझ लागया इस तो साफ पता लागया कि business दिया जड़िया assets ने एतने अंडरो को की point है ओदा सारा claim है जिनियावी equities ने उन्हादे कारण ही assets create हों दिया है तो यह लागया source of all assets are equities जड़िया assets सादन ने को कोई ने equities किस तरह बिजनसमेन ने पैसा लगाया पैसा आ गया क्या नहीं business दिया संपत्तियां खरेदियां गई यह business ने sale की थी credit sale की थी समय लागया creditors create होगे business देविच पैसा आ गया नहीं आ गया जिदो पैमेंट मिली तहां वो पैसे थे ना business देविच नमें तो नमे डैडर्स create होगे यह credit sale क्रेटी है यह cash आ गया cash देविच cash account देविच जा सकता है bank जा सकता है assets create होनी आए तहां साफ हो गया सारिया मैं लिफ है एक च्छोड़ा ने मैं कर रहे हैं तो लाप दर इस लाप दक समझ जो जो क्योंगे capital of any business is 8 lakh liabilities 6 lakh the value of assets is very easy basic accounting equations are equal की है assets is equal to capital plus liabilities असी capital दे liabilities नूँ add करता जो सानू questions देता है वैसी we got the value of assets नीचे मैं चीज हो लिए है similarly we can colored value of capital and liability माल लो सानू दो चीज जहां पताने जि मैं इस assets calculated की दियाने same is accounting equations तो जो मैं purple करते विचे से show की थी भी है assets is equal to capital plus liability असी capital दी value भी कर सकते है ते easily liabilities दी value भी कर दी जा सकते है liabilities clear हो गया आओ एक introductory आसी देखिए कि business transactions दा business दे किसे भी लेन देंदा accounting equations दे विचे की impact पहनदा है जब कि मैं show कर दें बट ब्रीफ है यह ते आम रखिए येस effect of transaction on accounting equation एक transaction लगने आपना पहला सब्सक्राइब लेट अर्विंद commence business with rupees 40,000 as capital अर्विंद ने business शुरू किता है 40,000 दी capital दा accounting equation किया मैं पहला अंदस्सिया कि हुन दिया है assets are equal to equities total liabilities or liabilities समझ लागया है हुँ ए लाइन इस तों बाता सी क्लाइन ब्लैंक चाड़ थी क्योंकि सानु बदा है liabilities दे वीच सारी या लाइविल्टी आने प्लस capital एस्टू से वीच जिनिया भी business transactions दे करके एस्टू सारी यां आने किया जदों जदों इसने बिजनस शुरू किता चाली हजार ना capital इंट्रोड्यूस इसे मैं description दी एंट्री थी capital इंट्रोड्यूस capital business लगाई दो अकाउंट्री फैक्टर होई cash आ गया capital create होगी personal account है थांजे आना सोचो मैं assets से नीचे एक नमी assets लिटी cash ओके 40,000 cash आ गया प्लस है यह प्लस नहीं है इन एक्स अकाउंट वास्ते है इत्थे मैं plus जा माइनस अमने चाली हजार बिजनस से cash आ गया ओके ते capital 40,000 होगी हुन तक दी accounting equation देखिए एठे शोग इती मैं accounting equation देखो 40,000 cash होड़ता कोई assets है नहीं हजे तक 40,000 capital जिनना है debit और नहीं credit एह दा accounting equation जड़ी मैं उपर शोग किती है जासे पीछे देखिए एक transaction होड़ देखिए अपां माद लोगो निचे देती विए देखो लैट मशिनरी पार्चेज 20,000 तो एंटी खावजान दी मशिनरी पार्चेज गयती सानु सारा नों पता है दो account affected होगे एक cash एक machinery दोने रियाल account ने जे machinery business ने पार्चेज किती है machinery आगी business देविच वच comes in debit machinery value increase होगी assets value increase होगी देखो पहला मैं उपर कला cash लिखिया सी क्योंकि first transaction cash आया सी क्योंकि नमी अगी machinery मैं प्लस machinery भी लिपता हूँ नीचे देखो machinery purchase description देविच 20,000 दी machinery purchase कर दी machinery value 20,000 और प्लस आगी देखो आई कि थाए 20,000 दा cash minus हो गया थाहीं यह थे मैं minus 20,000 देखो negative sign by minus वी हजार new accounting एदर देखो liability side कोई असर नहीं प्लाइक्षिन था यह साइड देखो लाइविल्टी साइड यह सी की करता blank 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 जिते कोई असर नहीं ओथे यह माइनस ब्लैंक ब्लैंक चाड़ांगे निल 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 कोई असर नहीं है खाली जगा नमीर काउंटिंग इक्वेशन की बानगी दियर स्टुडेंट्स नहीं देखो 40,000 तो 20,000 माइनस करते कैश किना रहा है 20,000 मिशिनरी पहला कुछ भी नहीं सी यह थे क्लियर हो गया डियर स्टुडेंट्स कब्रावन क्लियर करोंगा वेरी नेक्स्ट वीडियो तुसी देखो इस तो बाद जिसने बीच मैं सिर्फ असी देखांगे काउंटिंग एक्वेशन नहीं समय चुक्या होते देखांगे एसी कि बिजनस ट्राजक्शन दा इंपेक्ट की में पेंदा है डिटेर्श करांगे समझ लगया है रीकाप्सुलेट करों मंचिक वरी सारियां गर्लाना तो यह स्टुरेंट्स इस क्लियर नवी वीडियो दा भी इंट्राइस को जिसने मैं तौनू बिजनस ट्राजक्शन दा हरी ट्राइब जड़ी हो है बिजनस नहीं करना भी और सबस्क्राइब हो जिन्द है तेस सवाल थैंक यू वेरी माच नमी वीडियो दा इंसाट को बहुत जल्द मैं तोड़े सामने आनवाना है एक नमी वीडियो लेके इस कॉंसेप्ट मों प्लीर करने लिए तक थैंक यू वेरी माच